कई है देखो सड़कें बनी हैं पानी की व्यवस्था जो होती है वो बहुत अच्छी हुई है।
जो मुल्क हमले करने की सोचे करता, देश के भीतर बम फोड़े करता, उनकी अपनी रोटी चलानी।
भाजपा के साथ जो मुसलमान हैं बिल्कुल दिल के साथ खड़े हैं, लेकिन जब 2014 में भाजपा की सरकार बनी तो उनका कब्रिस्तान ढाई करोड़ की लागत से हमारे यहाँ के स्थानीय पार्षद ने और हमारे विधायक ने कराने का काम कराया।
Arth Prakash देखने वाले तमाम भाइयों बहनों को डॉक्टर स्वास्तिक शर्मा का नमस्कार। प्यारे भाइयों बहनों, आज हम खड़े चुनावी चौपाल, जनता के तीखे सवाल। जैसे आपको पता है कि हम इस प्रोग्राम के तहत जो जनता के क्या दिक्कतें हैं वो प्लेटफार्म के ऊपर लेकर आते हैं और Arth Prakash का प्लेटफार्म हमने ये जनता के लिए ही चुना है। आज हम खड़े हैं अम्बाला लोकसभा क्षेत्र में और ये गांव है भैंसा टिब्बा। आइए हम पूछते हैं यहाँ के बसनीकों से यहाँ में कौन कौन सी डेवलपमेंट हुई है। नमस्कार जी, क्या नाम है बेटे?
अ, मेरा नाम अजय मिश्रा है और मैं मंडल माता मनसा देवी मंडल से मंडल अ, सचिव हूँ।
अच्छा, तो आप ये बताइए कि यहाँ पर कौन कौन से काम हुए हैं मेन?
अ, कई है देखो सड़कें बनी हैं पानी की व्यवस्था जो होती है वो बहुत अच्छी हुई है। अ, और बूथ लेवल से लेके नेशनल लेवल तक गवर्नमेंट ने बहुत अच्छे काम किए हैं। अ, किसी भी एस्पेक्ट में जाओ एजुकेशन है या फिर स्पोर्ट्स के
तो आप हमें ये बताइए दो शब्दों में कि कौन सा काम आपको लगता है कि इस गांव का नहीं हुआ और आप प्राथमिकता के आधार पर जो कोड ऑफ कंडक्ट हटेगा वो करवाओगे?
नहीं, ऐसा तो काफ़ी सारे काम ऐसे हैं जिनके ऊपर चर्चा चल रही है काफ़ी टाइम से, लेकिन बेसिकली यहाँ पर जो पानी वगैरह की के इशू थे पहले, बट अब वो सॉल्व हो चुके हैं, इतना कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है।
अच्छा जी, क्या एग्जाम्पल कौन कौन से हैं?
एजुकेशन के मामले में भी गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा किया है। अब जैसे नई नई शिक्षा नीति आई है, नई शिक्षा नीति को अब लागू किया जाएगा, ठीक है।
कैसे कैसे किया? अच्छा बताइए। अच्छा जी,
और दूसरा स्कूलिंग के अंदर जो वो बच्चों के ड्रेसअप पर और काम किया जा रहा है, बच्चों के एजुकेशन स्कूल हैं बिल्कुल, स्कूल ऑब्वियसली पूरे वार्ड में है, एक तो साथ में ही है भैंसा टिब्बा में अभी हम लोग खड़े हैं, बिल्कुल साथ में ही स्कूल है, इसको भी बहुत अच्छे से मेंटेन,
आपके स्कूल है यहाँ पर? अच्छा जी, तो स्कूल की जो कार्यशैली है मुलाजमों की, उससे आप गांव वाले संतुष्ट हो?
बिल्कुल संतुष्ट है डेफिनेटली, बहुत ज़्यादा बदलाव।
ठीक है, ठीक ठीक है। सिद्धार्थ विशेष जी, आप कहाँ से कहाँ पर रहते हो?
यहीं भैंसा टिब्बा में।
तो आप हमें ये बताइए कि इस एरिया में, आपके एरिया में कौन कौन से बड़ा बड़े दो काम हुए हैं, आप ये बताना जल्दी।
देखो, एक तो यहाँ पर सामूहिक केंद्र में जहाँ पे बच्चों की, गरीब बच्चों की शादी होती है, यहीं पास में ही बना हुआ है। जो गरीब आदमी होते हैं उनके पास इतने पैसे नहीं होते, सरकार उनने उनके लिए बनवा रखा है, बहुत बड़ी बात है। ऊपर से यहाँ गलियाँ सारी
कितने के बच्चों के हो गई हैं शादी, ये बताइए आपकी देखा देखा।
देखो मेरी एज में से कई हज़ारों की होगी होगी।
हजारों हजार तो बहुत होते हैं, हजार बहुत होते हैं, हजार। हम तहकीकात भी करेंगे, फिर आप, फिर आपके पास आएंगे हम।
हाँ कर लियो ताकि
हाँ, अब अब माइक ऑन द कैमरा बोल रहे हो कि हजारों बच्चों की शादी हुई हैं यहाँ पर, कौन सी जगह पर हुई हैं?
अरे सौ दो सौ में तो हमें जा रहे यार।
अच्छा, सो ये कह रहे हैं कि सौ दो सौ में तो हम जा चुके हैं, इतने कॉन्फिडेंस के साथ कहते हैं। अब आगे आते, आइए आइए। हाँ जी, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम राहुल आश्रय है जी।
हाँ राहुल जी, आगे आइए जरा। हाँ जी, आप क्या पढ़ाई करते हो?
नहीं सर, मेरा अपना कारोबार है जी।
एक किस चीज़ का?
मेरी दुकान है सर प्रसाद की, माता मनसा देवी मंदिर।
अच्छा अच्छा, ये बताना कि आपके काफ़ी मुद्दे उठते हैं प्रसाद वाली दुकानों की, हमें बूथ दिए जाएं, होते हैं ना, तो अच्छा वो मिल चुके हैं जो पहले।
मैं बूथ ही है सर, मेरा पहले ही बूथ है। हाँ मिले।
अच्छा आप दें, आप प्रसाद की दुकानों पर आप ये बताइए आपकी मेन दिक्कतें क्या होती हैं फिर भी जो आते हैं वो कोई सड़क
प्रसाद की दुकान पे तो दिक्कत तो कुछ भी मतलब किस तरीके की दिक्कत पूछ रहे हो?
जो पार्किंग लेवल की और कोई दूसरा जो होते हैं तो आप आ, तो आप ये बताइए कि जो आप कह रहे हो कि पार्किंग खुली है, कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी आप ये बताइए कौन सा एक चाह, आप ये काम चाहते हो कि ये काम होना चाहिए वहाँ पर ताकि और अच्छे तरीके से हो सके?
पार्किंग है जी, बहुत खुली पार्किंग है मनसा देवी एक एक तो जी वहाँ जो बूथ है हमारे उसके बैक साइड नाला है, वो ओपन है, अगर वो कवर हो जाए तो बहुत बढ़िया है जी।
अच्छा
और दूसरा जी जो पार्किंग जिस जिस पार्किंग में मेरी दुकान है उसकी थोड़ी वो जो बजरी है थोड़ी सी उखड़ गई है, अगर उस पर दोबारा ले रहा जाए वो भी बहुत बढ़िया जी। बाकी सरकार ने बहुत संतुष्टिजनक काम करे हैं जी, सारा देश खुश है। राम मंदिर बना दिया, तीन सौ सत्तर हटा दी, कश्मीर लगभग ले लिया, जो मुल्क हमले करने की सोचे करता, देश के भीतर बम फोड़े करता, उनकी अपनी रोटी चलानी होती।
अच्छा बेटे ये बताओ कि जो ये धारा तीन सौ सत्तर और राम जन्मभूमि के मैटर कह रहे हो, ये अपने इस लोकसभा के इलेक्शन में हावी होंगे ये?
बिल्कुल बिल्कुल होंगे जी, क्यों नहीं होंगे, हम ये भी तो देश में ही है, सारे भारत में ही है जी, कोई बाहर तो है नहीं।
तो साल से जो हमारा मुद्दा था, हिंदुओं का सबसे बड़ा मुद्दा था राम मंदिर का, मोदी जी ने राम मंदिर बना के हमारी इतनी बड़ी संतुष्टि करी। इससे ऊपर सबसे पहला जो हमारा दायित्व बनता था, जो हमारे सनातन के लिए था,
तो आप कह रहे हो कि इस बार वोट राष्ट्रवाद को पड़ेगी?
बिल्कुल पड़ेगी जी। और मोदी जी को अब की बार 400 पार।
400 पार का इस नौजवान ने नारा दे दिया है, लेकिन ये 400 पार का नारा कहां तक सार्थक होगा ये 4 जून को पता चल जाएगा। ठीक है, अब हमारे बीच में अंकित जी हैं। अंकित जी आइए आप। अंकित जी आप ये बताओ, आप इस गांव में रहते हो?
मेरा गांव सकेतड़ी है जी।
अच्छा वाह, स्केतड़ी से, स्केतड़ी के आपके बहुत प्रश्न हैं, हम स्केतड़ी में गए थे। ओ हाँ हाँ, वो हम आपसे एक एक पूछेंगे। और हमारे बीच में हम, हाँ हाँ बताइए।
तो मेरा गांव सकेतड़ी है और मैं अगर काम भारत सरकार के, मोदी सरकार के गिनवाने शुरू करूं तो शायद शाम हो जाए और आपका इंटरव्यू एक डेढ़ घंटे का बन जाए।
हाँ।
ये हमारा वार्ड है, वार्ड नंबर एक।
हम्म
तो ये शुरू होता है महादेवपुर सकेतड़ी से, शिव मंदिर शंकर जी के चरणों से।
अच्छा अच्छा जी,
तो वहाँ पर मुस्लिम समुदाय के लोग रहते हैं।
अच्छा जी,
कई लोग ऐसे भी कहते हैं कि भाजपा के साथ मुसलमान नहीं है।
आप जरा इस तरह जी, हाँ जी हाँ जी हाँ जी,
तो कई लोग ऐसे कहते हैं कि भाजपा के साथ मुसलमान नहीं है, पर ऐसा नहीं है।
हम्म हम्म।
भाजपा के साथ जो मुसलमान हैं बिल्कुल दिल के साथ खड़े हैं। हमारे वार्ड में महादेवपुर गांव है, पूरा मुस्लिम समुदाय का गांव है, अधिक आबादी नब्बे प्रतिशत।
अब आपने ये कहा है कि मुस्लिम समाज के लोग साथ खड़े हैं, वो वो कौन से काम को खुश होकर आपके साथ खड़े हैं?
बिल्कुल मैं बताता हूँ, उनका सन 2000 से चौटाला साहब की सरकार थी, जब से एक बिल्कुल बहुत बड़ा मुद्दा लंबित पड़ा था उनका। चौटाला साहब भी मुख्यमंत्री बन गए दो बारी, भूपेंद्र हुड्डा भी दो बार मुख्यमंत्री बन गए, लेकिन उनका एक काम था उनकी कब्रिस्तान, क्योंकि एक ऐसा काम होता है शमशान घाट या कब्रिस्तान जो कि हर एक जगह बिल्कुल ज़्यादा ज़रूरी है, इंसान का लास्ट घर वो है, तो वो भी उनके पास नहीं था आज़ादी के आज तक। लेकिन जब 2014 में भाजपा की सरकार बनी तो उनका कब्रिस्तान ढाई करोड़ की लागत से हमारे यहाँ के स्थानीय पार्षद ने और हमारे विधायक ने कराने का काम कराया है। उनका इतना अच्छा कब्रिस्तान बना करके दिया है जिसमें वो और कार्यक्रम भी कर सकते हैं। तो मुसलमान बिना किसी भेदभाव के, किसी बिना भाजपा के उससे, हमारे स्थानीय नेताओं से और भारतीय जनता पार्टी से और मोदी जी से तो प्रभावित हैं ही हैं, क्योंकि मोदी जी की जो भी स्कीमें हैं वो कोई ऐसे बांट कर तो है नहीं कि ये मुसलमान को दी जाएगी, ये हिंदू को दी जाएगी।
तो आपने मोदी जी की बात कही है, केंद्र की स्कीमें आ रही हैं, उज्ज्वला योजना आ रही है, और स्कीमें आ रही हैं, वो स्कीमें जनता तक कितनी पहुंची हैं आप ये बताइए।
बिल्कुल। बिल्कुल। हाँ जी। बिल्कुल, मैं इसका जवाब दूंगा। विकसित भारत यात्रा जो मोदी जी की आती है, हमारे गांव सकेतड़ी में आई थी और बड़ी खुशी की बात है कि वो सबसे पहला जो सिलेंडर मिला था वो एक अपाहिज व्यक्ति था और वो उसका नाम अब्दुल रहमान था।
उसका नाम क्या है?
और पहला वो जो
इन्होंने बताया कि सबसे पहले जो उज्ज्वला योजना के तहत जो आया था विकसित भारत के तहत, उसके अंदर जो पहला सिलेंडर था उन, इनको उनका नाम भी पता है।
बिल्कुल मुझे पता है, मैं वहीं था वो, क्योंकि अपाहिज था, उसका फार्म मैंने भरा था, मुझे इसलिए याद है। ये कोई पॉलिटिकल स्टंट नहीं है, मेरे पास उसकी फ़ोटो भी पड़ी है, सब कुछ पड़ा है। उसका फार्म मैंने भरा था और उसका सिलेंडर भी मैं घर पर छोड़कर आया था। उसको ही उज्ज्वला योजना का सबसे पहला लाभ मिला था। वो मुस्लिम भी था और गाँव सकेतड़ी का भी था।
यानी सरकार बगैर पक्षपात के कर रही है काम।
बिल्कुल, ये सरकार बगैर
तो इन्होंने बहुत बड़ा मुद्दा बताया कि बगैर पक्षपात के यहाँ पर काम हो रहे हैं। वो हो गया क्वेश्चन आंसर। हाँ, जो वो बोर का चक्कर था पाइप वाला, वो कहाँ तक ठीक है ये बताइए जल्दी आप।
वो बिल्कुल ठीक है, सीवरेज भी वही है, गांव भी वही है, हम भी वही हैं, लोग भी वही हैं। कोई साढ़े छः करोड़ का प्रोजेक्ट है जो वो ऐसे मनगढ़ंत नहीं डल जाएगा।
यानी आप तैयार हो, अगर कोई दिक्कत आती है आप तैयार हो मैकेनिक।
बिल्कुल तैयार है ग्राउंड पर।
अच्छा, दूसरा उन्होंने मुद्दा ये उठाया था, उन्होंने दूसरा मुद्दा ये उठाया था कि जो हमारे बच्चे सकेतड़ी के कॉलेज में जाते हैं उनको वहाँ पर एडमिशन नहीं मिलती, इसके बारे में क्या है?
ऐसे मैं दस लोग गिनवा दूंगा। अंकुश पवार है और आकाश है लड़का, खुद मेरा पड़ोसी है देवू मलिक। ऐसे दस लोग गिनवाऊंगा जो मेरी गली के आसपास के हैं। ऐसे ऐसे दस लोग गिनवाऊंगा जो मेरी गली के आसपास के हैं, जो उस कॉलेज में एडमिशन लेते हैं, उस कॉलेज में पढ़ते हैं। और आज Panchkula का जो पीजी कॉलेज है उसका स्तर बहुत बड़ा है। और रही पढ़ाई की बात तो केंद्र सरकार से निफ्ट का जो पूरे भारत में सिर्फ दो हैं, एक राजस्थान में और एक सेक्टर तेईस में निफ्ट, जिसमें कि पूरे भारत में दो हैं। और सौभाग्य है कि मोदी जी ने हमारे हरियाणा को दिया है, वहाँ से लोग बच्चे पढ़ेंगे भी और वहीं से शिक्षित होकर के उनको रोजगार की तरफ भी बढ़ाया जाएगा। और जो प्रधानमंत्री जी की मुद्रा योजना है, लोन है, उनको अगर किसी को अपने काम करना है, आत्मनिर्भर बनना है, नौकरी देने वाला बनना है तो वो उनको वहाँ से बना करके मोदी जी की सरकार भी भेजेगी।
अच्छा, आपने ये वो भी, चौथा उनका प्रश्न ये था कि हमारे एरिया में, मैं दोहरा रहा हूँ आपको मैं, कि हमारे एरिया में एमपी और जो कैंडिडेट है एक बार भी नहीं आए, तो इस बारे में बताइए। उन वो गए, अगर नहीं गए तो क्यों नहीं गए, क्यों नहीं जाना चाहते?
हाँ जी बिल्कुल। बता रहा हूँ, मैं गाँव सकेतड़ी में रहता हूँ, मेरा मकान नंबर दो सौ पचासी है, ट्यूबवेल नंबर दो। गाँव सकेतड़ी में रहता हूँ, मकान नंबर दो सौ पचासी, दो नंबर ट्यूबवेल के सामने घर है मेरा, वो गाँव सकेतड़ी में है। और वहाँ पर मेरे घर पर ही कार्यक्रम दो बार बंतो जी के भी हो गए हैं, स्पीकर साहब के भी हो गए हैं, और लोगों ने बहुत बड़ा स्वागत भी करा था वहाँ पर। और आज भी भैंसा टिब्बा में जहाँ हम खड़े हैं, यहाँ कार्यक्रम सांसद जी का, माननीय सांसद ही कहेंगे हम तो भावी, उनका कार्यक्रम यहाँ भी है और लोगों का बड़ा अच्छा प्यार मिल रहा है, लोगों का साथ मिल रहा है, लोग स्वागत कर रहे हैं।
जब वो कह रहे किसानों के मुद्दों पर ये पार्टी भाग रही है, तो इसके बारे में बताइए कि वाकई सच्चाई क्या है।
तो मैं बता
आप गए हो इसको इस, इस बारे में कोई बात करने के लिए उन लोगों के साथ,
बिल्कुल किसानों के बारे में ऐसे है, अगर किसानों के बारे में आज तक किसी ने सोचा है तो केवल और केवल मोदी जी ने सोचा है। जो सीधा किसान के खाते में एक आम गरीब जिसके पास दो एकड़, तीन एकड़, चार एकड़, पाँच एकड़ तक ज़मीन है, उसके सीधे खाते में डालने की पेंशन लगाओ आप या उनको भत्ता लगाओ, उनके नुकसान के पैसे हैं वो सीधे खाते में जाते हैं।
किस तरह सोचा है? वो पैसे भेज रहे हैं, लेकिन वो कह रहे हैं हमारे पास कोई खाते पे पैसा नहीं आए, सब सभी ने कहा उधर।
तो एक बार वो चेक करा दें, हम भी वहीं होंगे। एक बार मैं उनको ना आपके माध्यम से निमंत्रण, आपके माध्यम से निमंत्रण देता हूँ कि जो वो मेरे भाई किसान तो नहीं थे, विपक्ष के लोग थे, वो आए, उनका स्वागत है, चाहे हम उनके घर चले जाएंगे या वो हमारे घर आ जाएं, हम आप भी आ जाओ, उनका स्वागत है, वो आएँ और हमारे साथ बहस करें और अपने एविडेंस लेके आएँ।
हाँ हाँ हाँ, मैसेज, हाँ मैसेज, हाँ निमंत्रण दे दो, हाँ, और हम भी आ जाएंगे। हाँ हाँ ठीक है,
उस दिन मैंने आपका इंटरव्यू देखा था, वो कहते थे कि उसमें हमारे पास एविडेंस है, तो एविडेंस लेकर के वो आएँ, हम सामने बैठेंगे और हम दिखाएंगे आपको हज़ारों एविडेंस कि जिन लोगों के खाते में सीधा पैसे आए हैं, जो आज गरीब के खाते में सीधी पेंशन तीन हज़ार रुपये आती है तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार के कारण आती है, नहीं तो किसी को सरपंच के पास जाना पड़ता था, विधायक के पास जाना पड़ता था, अफसर उसके पैसे खा जाते थे।
हाँ।
वो आज सीधा लाभार्थी के खाते में अगर पैसे जा रहे हैं।
यानी आप अंत में Arth Prakash के चुनावी चौपाल के प्लेटफार्म से उन सबको निमंत्रण दे रहे हो।
बिल्कुल, मैं सभी को निमंत्रण दे रहा हूँ।
तो भाइयों बहनी देखिए, ने उस दिन हमने प्रोग्राम सकेतड़ी में किया था और <clears throat> तस्वीर का जो दूसरा रुख है, हम भी चाहते हैं कि जनता को तस्वीर का दूसरा रुख दिखाएं, और आज हम इनके बीच में या जो उन्होंने प्रश्न किए थे प्लेटफार्म से, उन प्रश्नों के बारे में भी हमने एक एक करके डिस्कस किया। अगर किसी को संतुष्टि नहीं है फिर हम एक बार फिर आ जाएंगे, ये कह रहे हम सकेतड़ी गांव में चल जाएंगे, वो भी आ जाएंगे और हम भी आ जाएंगे, बैठकर हम सारे जो प्रश्न हैं एक बार फिर हम चौपाल लगा देंगे। तो
वैसे तो मैंने अपनी सरकार की योजनाएं अभी तो गिनवानी शुरू भी नहीं करी थी, दो चार ही हुई हैं। और जो योजनाएं आज इंटरनेट का ज़माना है, आप वेबसाइट पर जाके देख सकते हो, डिपार्टमेंट की वेबसाइट पर जा कर के देख सकते हो, आंकड़े बिल्कुल सही मिलेंगे। आज कोई कागज वाला आंकड़ा नहीं है कि जो रखा है इतना हो गया, नहीं हो
अच्छा, अब ये बताओ कि जो इलेक्शन आ रहा है लोकसभा का, वो इलेक्शन पार्टी किस मुद्दे पे लड़ेगी?
हाँ जी, विकास के मुद्दे पे लड़ेगी, रोजगार के मुद्दे पे लड़ेगी। और सबसे पहली बात तो जो चार जातियाँ, चार वर्ग मोदी जी ने बताए हैं, गरीब, महिला, युवा और किसान, ये चार वर्ग के मुद्दे पर भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़ेगी, मोदी जी चुनाव लड़ेंगे।
अच्छा, जो विद्रोह हो रहा है जगह जगह, उसके बारे में क्या कहोगे? हरियाणा में जगह, हाँ वो बताइए।
विद्रोह, वो विद्रोह नहीं है, वो विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है, विपक्ष के पास कोई बात नहीं है कि वो हमारे खिलाफ कुछ उठा सकें। विपक्ष के पास कोई बात नहीं है, वो सिर्फ हमारे किसान भाइयों के रूप लेकर के, उनके मुखौटे पहन करके हमारे कैंडिडेट के पास आते हैं, उसमें भी वो नाकाम रहते हैं, असफल रहते हैं। अगर विरोध करना है, भारत भारत लोकतांत्रिक देश है, स्वतंत्र हैं सभी, अपना अधिकार रख सकते हैं, अपनी बात बोल सकते हैं। अगर किसी ने विरोध भी करना है तो सामने आए, विरोध करें। ये किसी किसान का चेहरा लगा करके आना, आके विरोध कर रहे हैं, वो गलत बात है।
तो देखिए, आपने देखा कितने एक के एक जो मंडल अध्यक्ष भी हैं, हम मंडल अध्यक्ष के बीच में, और मंडल अध्यक्ष इसी एरिया के हैं, ऐसे नहीं किसी और एरिया के हैं, क्योंकि जो मंडल अध्यक्ष होता है उसको पता होता है कि अपने एरिया में कहाँ कहाँ दिक्कतें हैं। तभी हमने मंडल अध्यक्ष जो भारतीय जनता पार्टी की सबसे निचली सतह होती है वहाँ पर आए हम। आ, अगर इन्होंने फिर कहा कि अगर किसी को, मेरे भाई बहन को सकेतड़ी में या किसी एरिया में भी दिक्कत है, चौबीस घंटे इनके साथ खड़े हैं और जो प्रश्न किए थे इन्होंने जवाब दिया। अगर किसी के मन में भी डाउट है तो फिर भी एक बार बात रखने के लिए तैयार है।
मैं सभी को निमंत्रण देता हूँ, वो भी हमारे अपने हैं, अपने परिवार के हैं, हमारे गांव के हैं, कभी भी।
निमंत्रण।
और वो हमेशा, अगर मैं वहाँ सामने खड़ा होता तो शायद कोई ऐसी बात ना करता। अच्छा। वो एक डर नहीं है, क्योंकि वो सब हमारे मुंह माथे लगते हैं, कहते हैं गांव में कि मुंह माथे लगते हैं। और उनके किसी जितने वहाँ लोग इंटरव्यू में खड़े थे,
अच्छा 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 एक अच्छा एक बात पूछनी है, जैसे अंकित आप नौजवान हो सभी, जैसे वोटिंग परसेंटेज कम जा रहा है तो आपने अपने मंडल में कोई ड्यूटी भी लगाई है कि वोटिंग परसेंटेज ज़्यादा हो, हाँ, उसके लिए क्या कर रहे हो आप, ये बताइए।
देखो हम युवा हैं, युवा मोर्चा का काम है कि सबसे पहले तो हम जितने भी नव मतदाता हैं, पहली बार वोट देने वाले लोग हैं, उनकी नहीं, हाँ वही बता रहा हूँ कि पहले तो हम जो नौजवान हैं उनकी वोटें बनवा रहे हैं भारतीय जनता युवा मोर्चा।
क्योंकि लोग निकलते नहीं ना बाहर घरों से,
और युवा मोर्चा का ये काम है कि सभी को घर से ला करके वोट डलवाने का, पोल करने का। जो बुजुर्ग हैं, असहारा हैं, उनका काम है युवा मोर्चा का कि उनकी वोट डालना अधिकार सबका है, वो किसी को भी डाल सकता है, उसका अपना अधिकार है। लेकिन हम एक जनसेवा के रूप में उसको घर से लाएंगे, बूथ उस दिन मुहिम छेड़ेंगे।
उस दिन मुहिम छेड़ोगे आप ये। देखिए, इस नौजवान ने ये कहा कि मतदान करना चाहिए, उसके लिए भी इन्होंने अपने जो युवा साथी हैं उन सबकी ड्यूटी लगाई है। मतदान वाले दिन आप इनसे संपर्क भी कर सकते हो इस एरिया के। आप अपने नंबर, मोबाइल नंबर ही बोल दीजिए।
मेरा mobile number nine eight seven eight eight six nine six eight one है। गांव सकेतड़ी में रहता हूँ। किसी भी प्रकार की किसी को वोट बनाने में समस्या आ रही है, या किसी को पोलिंग बूथ तक पहुंचने में समस्या आएगी तो मेरे से संपर्क करे, मैं उनको घर से ले जा करके पोलिंग बूथ पर वोट पोल करवाने के बाद वो उसकी अपनी मर्जी है वो किसको वोट पोल करता है। उसमें ये नहीं है कि अगर कोई भारतीय जनता पार्टी को वोट पोल करेगा उसी को हम लेके जाएंगे, वो किसी को भी वोट पोल करे हम उसको लेकर के जाएंगे बूथ तक और उसको घर वापस छोड़ करके जाएंगे। ये सबसे निवेदन है कि आप सभी वोट ज़रूर पोल करें, वो किसी को भी करें, वो सभी का अपना अधिकार होता है।
तो देखिए, Arth Parkash के चुनावी चौपाल के माध्यम से इन्होंने ब- ये भी कहा हिंदुस्तान के तमाम लोगों को कि आप वोट का मत का मत का प्रयोग जरूर करें। मैं डॉक्टर स्वास्तिक शर्मा, अ, चुनावी चौपाल Arth Parkash के प्लेटफार्म से गांव भैंसा टिब्बा अपने कैमरामैन राकेश जी के साथ।